Assalamu alaikum, आप देख रहे हैं, घर प्लांस पाकिस्तान, लाइबाब वापिस हाजर हो गए आपकी खित्मत में और आज का टॉपिक बहुत ही इंटरस्टिंग है और मैं आपको ये बताने जा रही हूँ कि अगर आपका घर बहुत simple है और उसमें बहुत inexpensive चीज़े पढ़ी है, तो किस सना से आप उनी inexpensive चीज़ों कई बचेट में रहते वेए आप अपनी घर को एक expensive लुक दे सकते हैं चलते हैं और शुरू करते हैं अपनी वीडियो पहरा और सबसे बेसिक टिप यह है कि आपने अपने घर को साफ रखना है गर्णा घर कभी भी लग्शूरियस फील नहीं दे सकता अगर उसमें बहुत जादा क्लटर है बहुत जादा चीज़ें और बहुत फैली है तो उससे आपका कमरा या घर ओवरॉल एक बहुत मैसी फील देगा और बिल्कुल भी बहुत उसकी इनेकस्पेंसिब सी फील आएगी सबसे पहले तो आपने यह करना है कि आपके घर में जितनी भी क्लटरिंग है उसको खतम करना है और हर विजिबल सर्फिस को रेगुलर्ली क्लीन करना है सारी ग्लास सर्फिस को रेगुलर्ली साफ करें डोर नॉब्स को पॉलिश करें क्याबनेट हैंडल्स को साफ रखें और यह सब करने से आप फील करेंगे कि वाकरी फरक बड़ा है उसके लाव अगर आपके घर में वुडन फ्लोरिंग है तो उसको आइल पॉलिश करवा लें उसके बाद उसको क्लीन करके उसके उपर ड्राइ क्लोथ जब आप फेलेंगे तो आप फेल करेंगे कि उससे भी बहुत अच्छी उसकी लुक निकल आएगी आपने उचली नोटिस किया होगा कि हम बहार के फैंटसी घरों की इमेजिस देखते हैं और हम कहते हैं कैसे इतने खुबसूरत लग रहे हैं कैसे इतने फैंसी और इनकी इतनी एक्सपैंसिब लुक कैसे आ रही है तो इसमें बहुत बढ़ा फैक्टर यह है कि वह बहुत और वो यही रीजन है कि वो एक बहुत expensive लोग दे रही होती है तो अगर आपके glass surfaces पे कोई भी surface नीचे मिटी है उपर मिटी है तो obviously वो लोग नहीं आएगी तो अपने घर को आपने सबसे पहले बहुत जादा साफ रखना है maybe you can go for light color sofas जैसे के gray और off-white और उसके साथ आप अड़ कर सकते हैं colored cushions वो patterns वाले भी हो सकते हैं या different textures वाले भी and of course जब आप neutral colors यूज करे होते हैं तो उसके साथ आप accessories के साथ play around कर सकते हैं उनको different colors दे सकते हैं अगर आपको colors का shock है तो overall जब आप neutral colors यूज करते हैं तो आपके रूम की भी एक अच्छी लोकाती है और एक expensive feel वो देता है अब जिस point के में बात करने लगी हो वो है lighting lighting एक बहुत ही key element है किसी भी घर को luxurious feel देने के लिए आपके खा कि lighting ऐसी होनी चाहिए कि जो भी उसको देखे है वो एक attention grabbing element हो so instead of this कि आप बहुत expensive chandeliers के ओपर इतने जादा पैसे spend करें अगर आप पसान करते हैं तो of course आप कर सकते हैं लिकिन उसका एक बहुत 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 अच्छा alternative ही है कि आप pendant lights लगवाएं pendant lights इतनी expensive नहीं होती और वो overall एक बहुत design का element भी add करी होती है और lighting भी अच्छी देरी होती है याद रहे remember this कि lighting एक बहुत important point है किसी भी घर को एक overall look और घर का atmosphere create करने के लिए lighting is really important कोई भी चेर अगर अच्छी design की हो और अच्छे colors की हो तो room में एक impact आड़ करती है मुझे personally accent chairs बहुत ज़्यादा पसंद है वो इसलिए क्योंकि ये अच्छी लगती है और room में color, texture और contrast आड़ करती है ये अरसानी से किसी भी space की monotony break करती है elegant or contemporary spaces में आपने देखा होगा कि different furniture को combine किया जाता है जैसे एक sofa के साथ एक accent chair combine की जाती है अगर उन में different shapes हों, colors हों तो वो room में और भी elegance आड़ कर देती है instead of this कि आप एक ही set का, एक ही shape के furniture खरीद रहे हों तो अगर आप अपने घर को interesting और जादा फुबसुद बना चाते हैं तो accent chair ज़रूर आड़ करें मेरी next favorite चीज है fresh flowers and greenery अगर आप जादा indoor plants आड़ करेंगे तो उससे आपको घर fresh लगेगा अब आपके पास इन में दो options आती है एक तो आप यह कर सकते हैं कि एक बड़ा plant आड़ कर सकते हैं किसी corner में and secondly आप यह कर सकते हैं कि windows या side tables पे छोटे छोटे इस तना के money plants वगेरा भी रख सकते हैं interior में light plants आड़ करना हर तना से बहुत अचा है चाहे वो color art करने के लिए हो चाहे वो freshness art करने के लिए हो या अच्छी fragrance के लिए हो तो इससे आपको यह सारी चीज़ें मिलती हैं अगर आप करें mirrors की तो मुझे ऐसा फील होता है कि mirror हमारे घर में जहां भी लगे हो वो एक instant glamour art करता है especially बड़े size के mirrors बात्रूम में अगर mirrors की बात करें तो अगर wall to wall mirrors हैं तो वो भी बहुत expensive फील देता है plus अगर living room और drawing room में हम framed mirrors यूज करें तो उससे सारा room एक तो spacious भी फील होगा और expensive जो look हम चाहरे होंगे वो भी add हो जाएगी besides that हमें पता है कि mirrors can do wonders जिसे कि में बात की कि mirror spacious feel देता है तो अगर आपका living room छोटा है तो और उसमें आप एक बड़ा सा mirror आट कर लेंगे उससे आपका drawing room या living room आप चहां भी add करें वो double लगेगा क्योंकि mirror चीज़ों रिफलेक्ट करता है मेरी favorite cheese हाँ जी हम बात करें हैं large heart piece की अगर इसकी बात ना की जाती तो शायद video में कुछ missing जरूर फील होता तो अगर आप अपनी घर में large art piece आट करेंगे तो उससे definitely definitely आके घर की एक expensive feel और look आएगे Art pieces room में color आट करती है, design आट करती है and obviously आपका room बहुत ही अच्छा लगता है बड़ा statement art piece obviously थोड़ा से expensive होता है तो इसका budget friendly solution यह कि आप easily DIY कर सकते हैं YouTube पर बहुत सारी videos available हैं और बहुत जल्द हम लोग भी budget friendly DIY के ऊपर एक video बनाने लगे हैं तो अगर आप उसको देखेंगे तो उसमेंसे भी आपको बहुत सारे ideas मिलेंगे आपने देखा होगा कि जितने भी expensive hotels होते हैं उनके अंदर white plain bedsheets होती हैं और बहुत clean और एक अच्छी और luxurious field area होते हैं तो अगर आप चाहते हैं कि आपका घर भी वैसा ही लगे तो इसमें आप white plain bedsheets अगर सकते हैं कुछ लोगे सोच रहोंगे कि इतना practical solution नहीं है हमारे यहां के lifestyle के मताबिक लेकिन कभी कभार आप ऐसे कर सकते हैं कभी अगर guests अगर आ रहे हैं इसलिए यह point मेरा favorite point है and I love candles candles अप अगर के किसी भी room के लिए बहुत ही बहत ही बहत ही बहत ही बहत ही बहतरीन decoration है और जिस भी area यह space में आप candles अगर करते हैं उस space में एलिगेंस अग हो जाती है So, add candles जो different sizes की हो, different shapes की हो, different colors की हो तो तो पिरिएशन भी आजाएगी और अच्छादेकर भी हो जाएगा चैंडल्स आप बैसे भी रख सकते हैं चैंडल स्टाइंस भी बहुत कुपसूरत बिलते हैं उनमें भी रख सकते हैं और डिफरेंट ग्लास जार मिलते हैं उनके अंदर भी चैंडल्स बहुत अच्छी लगती है Small details matter बहुत सो लोग इसे फोकस नहीं करते हैं, उको लगता है कि छोटे छोटे डेकोरेशन पीसे से क्या फरग परता है लेकिन वही वो डीटेल्स होती है जो कि किसी भी रूम में अगर आको कोई चीज मिसिंग फील होती है तो आपने वहां पर स्मॉल डीटेल्स आट करनी होती है अब जैसे यहां पर मैंने यह कैंडल आट की विया, यह स्मॉल डीटेल है और इसमें एक अवरॉल एक एलिगेंस आट कर रही होगी उसके इलाबा आप कोई छोटा सा गोल्स में अगर कोई चोटा सा डेकोरेशन पीस से आप वो आट कर सकते हैं उससे भी बहुत एलिगेंस तो यह चोटी-चोटी चीज़े होती हैं जो कि आपके रूम को अच्छी लोग देती हैं आज के वीडियो के लिए इतना ही उमीद है कि आपको वीडियो पर संद आई होगी अगर आपने अभी तक हमारे चानल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको फरन सब्सक्राइब कर ल लेगा तिल नेक्स टाइम अलाह आपेंस